क्या आपने कभी सोचाई कि आप पिछले जनम में क्या थे? क्या बग चीजों में विश्वास भी करते हैं कि हमारा पुनर जनम हो सकता है? आप क्या कहेंगे अगर मैं बताओं कि एक लड़की है जिसको अपनी पिछली पुरानी जनम का घर पूरा सब याद हो आईए शुरू करते हैं जिया नाम है उनका मैंने नाम बदल दिया उनका पिछली एपिसोड में जो कहानी थी इनिकी थी जो कहला जादू पर उन्होंने ही मुझे ये कहानी बताईए पुनर जनम की पास लाइफ की बेसिकली तो आईए शुरू करते हैं फिर से ये पंजाब के पिंड की कहानी है उनका नाम है जिया जिन्होंने पहला एपिसोड इनका नहीं देखा जो पिछली स्टोरी वो जरूर देख लीजिए वैसे कोई connection नहीं है पर दोनों की एक ही person की कहानी है तो मैं चाहता हूँ कि आप दोनों कहानी सुने और मज़े उठाई है और मुरे वीडियस को लाइक करते रही है व्यूज बढ़ाते रही है प्यार माइते रही है कहानी पर शुरू करते हैं पिछली कहानी थी एट स्टेंडर की यह कहानी उनके और जब वो छोड़ देती बचपन में इनको एरो प्लेन का बहुत शौक था आयार पंजाबी है प्लेन और बाहर जाने का बहुत सब को शौक होता है मजाक मत बनाओ आगे बढ़ो बचपन में तो प्लेन उनको उनको बहुत शौक था बचपन में हम जैसे हम सब को उता है प्लेन जब भी उरता था यह बहुत तो बाहर एक बटेदी ती निच्ट ाग्था तो इनको बड़ा मसा आता है प्लेन से बढ़ लगाफ था तो जाहिर सी बात एंके पास खिलोने भी प्लेन के बहुत सारे थे तो यह जब प्लेन के खिलोने से भार खेलती थी तो यह प्लेन के साथ खेल खेल के एक गड़ा खोड़ देती थी गड़ा एक खोड़ के प्लेन उसमें जैसे गिरा दिया और बाद में यह जो भी उसके साथ खेलती रहती थी, बाद में एक जीब सी चीज बोलती थी, अपनी दोस्कों की आजा, मैं तेरा वेट कर रही हूँ, जल्दी आजा, जल्दी आजा, यह देखे, यह इनको कुछ याद नहीं है, जो यह ऐसे बोलती थी, यह इनके मामा अपन इनको बताया, कि तू बचपन में ऐसा करा करती थी, और आज भी उनको प्लेन से बहुत लगा हूँ है, जो जब भी जाता है, उड़ता है, देखती है, उनको बहुत मज़ा आता है, जो बचपन में जो था, यह खेलती ही बोलती थी, कि यह तू कहां है, यार, मैं वेट कर तू आजा, तू आजा, दोस्त भी बड़े जीत तरीके से खड़े के देखती थी, कि यह क्या बोल रहे है, उसकी मम्मी भी सोची बोल कह रही है, तो कुछ हलका सा और लगा, खटका, फिर इग्नोर कर दिया, फिर एक दिन, इनकी मम्मी जी ने इनको एक जगा पे कही जाना यह रिपीट पर बोले जा रही है बात-बात, अब आप सोची एक छोटी सी बच्ची के पास गाड़ी, घर, गली, क्या हो, कैसे क्यूं होगा, और कहरी कि मेरा बॉस मतलब की काम करने वाली की उमर है, तो यह बॉस इनका अभी बच्पन में क्या ही होगा, क्या काम करती हुआ है, मुझे उसको देखने जाना है, तो आप बताए कि बहुत ही अजीब सी बात रही है, कि एक छोटी बच्ची बोल रही है, और इसनी छोटी थी कि यह भी ने कि मुवी कर देखके, डायलोग देखके, याद करके बोल रही है, बहुत मतलब 8-10 साल से भी कम भी, है, क्यों है, तो ऐसे ऐसे चीज़ें ये बोलती रही करती रही, अब ये बड़ी हो गी है, माबाप ने वो बात इग्नोर कर दी, पड़ आज भी ये कहते है कि जब मुझे माबाप ने मुझे बताई, मुझे आज भी वो इंसिडेंट मुझे सोच के लगता है कि ये क्या है क्या है, सच्ची में मेरा एक कोई पास जनम में मेरा कुछ था, कि मैं ऐसे परिवार या, ऐसे मुझे बॉस का बेटा है, जो भी था, वो कह रही है कि मैं जानना चाहती हूँ इसको, तो अगर आपके पास कोई है कॉन्टाइप जो कोई हेल्प कर सकता है पास लाइफ को जा जली में जाके, इधर जाए ये लेफ्ट, राइट, उदर करके वहाँ पे गर है, तो क्या लगता है, कोई क्या था कि कोई वहम था, क्या हो सकता है, कमेंट सेक्शनर बताएगा, कहानी इनकी बहुत थोड़ी छोटी सी थी, पर ये बड़ी इंट्रेस्टिंग सी कहानी लग क्योंकि जैसी एक नई वीडियो आएगी, सीधा नोटिविगेशन आप पे जाएगी, तो ठीक है, मिलते अगले एपिसोड में तक तक के लिए स्वस्त रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, थैंक्यू, वन्स अगेड